अस्सलाम वालेकुम तो कैसे हैं आप? आपका welcome है स्पीड ऑफ My kitchen में। तो आज हम बनाएँगे आलू के पराठे। आलू को हमने अच्छे से छील लिया है और इसके टुकड़े करके हम डालेंगे कुकर में पानी के साथ और इसे बॉईल करेंगे। अब आप देखेंगे, कहेंगे कि ये कैसे आलू डायरेक्ट छील के बॉईल कर रहे हैं। तो मैं कभी भी छिलके वाले आलू बॉईल नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे फिर छीलने में अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं छील कर ही आलू बॉईल करती हूँ। अब हम आलू को बॉईल होने देंगे, उसके बाद हम लेंगे एक थाली में आटा और अब हम आटे की तैयारी करेंगे। इसमें हम लेंगे सौंफ सौंफ में थोड़ा से काली मिर्ची, लौंग, जीरा, इसे हम अच्छे से कूट कर पाउडर बनाकर आटे में ऐड करेंगे, ठीक है। अब हम ये पिसा हुआ पाउडर इसमें ऐड कर देंगे, साथ ही साथ हम इसके डालेंगे कस्तूरी मेथी, नमक। अब इसके अंदर हम बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड करेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हल्दी पाउडर, सूखा धनिया पाउडर, ये सब डालकर अब हम इसे साइड पर रखेंगे। हमारे आलू देखिए अच्छे तरीके से बॉईल हो चुके हैं। मैंने चम्मच से इसे मैश कर दिया है। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद हम हम इसे आटे में ऐड करेंगे। मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे हींग की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। प्रॉपर मिलाने के बाद ही हम इसमें पानी डालकर आटा गूंदेंगे ताकि इसमें पानी ज़्यादा ना हो और आटा हमारा थोड़ा टाइट ही रहे, क्योंकि आलू की होने की वजह से आटा सॉफ्ट हो जाता है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर आटे को एक सेट कर देंगे। इसके बाद हम लेंगे एक लोया रोटी बनाने के लिए और उसको बेलने के बाद हम इसे ऑयल करके बीच में से चाकू से कट करेंगे और फोल्ड करके दूसरी तरफ़ वापस से फोल्ड करके राउंड करके इसे चपटा करेंगे और फिर इसे वापस पराठे के शेप में बेलेंगे। अब हम इसे तवे पे अच्छे तरीके से कम फ्लेम पर यानी लो फ्लेम पर सेकेंगे और फिर ऑयल लगाएँगे ताकि पराठा कुरकुरा और क्रंची बने, ठीक है? तो देखिए, मैंने तो इस तरीके से आलू पराठा बनाया है। देखिए वीवर्स, मेरा पराठा बनके है रेडी। अब हम इसे दही और सॉस के साथ इंजॉय करेंगे। आप बताइए, आप पराठा किसके साथ खाना पसंद करते हैं? और ज़रूर ट्राई करना।